हाई गाईज वेलकम बैक टो बैस्क्वीन आज मैं आपके चाहर शेयर करने वाली हूं पंजाबी स्टाइल में तड़के वाली पोड़ा कड़ी जिसका टेस्ट लाजब है मेरी वीडियो आप एंट तक जूर देखें अगर मेरी देश्पी आपको अच्छी लगे प्लीज मेर चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जूर करें तो आईए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं इसके लिए हम वावल में एक कप बेशन डाल देंगे और साथ ही इसमें आड़ करेंगे आदी छोटी जमस धनिया पाउडर आदी छोटी जमस जीरा पाउडर आदी छोटी जमस देगी मिर्च पाउडर स्वाद के अनुशार नामक थोड़ी सी हल्थी पाउडर थोड़ी सी मेथी पाउडर अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें एड़ करेंगे पानी पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डारेंगे ताकि इसमें लमस ना पड़ें अब हम इसमें एड़ करेंगे दो पिंच बेकिंग पाउडर और साथ ही इसमें एड़ करेंगे एक चमच के करीब ओयल फिर से हम इसमें थोड़ा सा पानी इसको मैंने अच्छे से फेट लिये है अब हम इसका डखन लगाकर इसको 15 मिंट के लिए रख देंगे तब तक हम कड़ी बनाने की त्यारी कर लेंगे इसके लिए हम एक बावल में तीन बड़े चमच बेशन ले लेंगे और इसमें एड़ करेंगी थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सधनिया भावडर और आप एड़ करेंगे इसमें लसी लसी हम इसमें थोड़ी थोड़ी डालेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े और इन सारी चीज़ेंगों अच्छे से मिक्स कर लेंगे दो कप देंगो मैंने अच्छी से फेंट कर लस्य बना ली थी जितनी जादा आपने कड़ी बनानी है उसी इसाब से आप इसमें लस्य एड़ कर सकते हैं पोटल मैंने इसमें चार कप लस्य के एड़ किये थे अब हम एक कड़ाई में तीन से चार चमच मस्टर्ड ओयल डाल देंगे और ओयल को अच्छी से गर्म कर लेंगे ओयल हमारा अच्छी से गर्म हो चुका है अब हम इसमें आड़ करेंगे थोड़ा सा जीरा आदी छोटी चमच मेथी बावडर एक पिंच हींग गैस की फ्लेम हम लोही रखेंगे और अब हम इसमें अड़ करेंगे थोड़ा सकड़ी पत्ता और एक चमच इसमें अड़ करेंगे अद्रको लसुन का पेस्ट और साथ ही इसमें अड़ करेंगे रफ्ली चौप्त के ओवर प्याज और प्यास को हम ब्राउन होने तक पका लेंगे और थोड़ी सी समय कट्यू यहारी मिर्च आड़ कर लेंगे थोड़ी सी समय आड़ करेंगे हल्ती पाउडर और साथ ही समय आड़ करेंगे थोड़ी सी देगी मिक्स पाउडर स्वाद के अमसार्स में नमक एड़ कर लेंगे अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा इसमें आड़ करेंगे धनिया पाउडर प्यास को हम ब्राउन होने तक पकार लेंगे प्यास हमारा अच्छे से ब्राउन हो चुका है कशचा करें मिक्स्टर और वा लाने तक लगतार चलाते रहें ध्यान रहें इसको एंसे बिल्कुल है न कुछटार चलाते रहें अब इसमें मेड एक चम्च शुगर क्लिया जादा खटी हो तो अब क çट साथ स्थ लिएवर को साशत शुगर भुदते कि कड़ी में वाला आ चुका है अब हम गैस की फ्लेम लोग कर देंगे और कड़ी को 20-25 मिन्ट अच्छे से पका लेंगे इसको पकाते हुए मुझे 20-25 में हो चुके हैं अब हम गैस की ब्लेम ओफ कर देंगे अब हम कड़ी के लिए पकोड़े रेडी कर लेंगे पकोड़े बनाने के लिए जो वैटर में रखा था वो अच्छे से फलपी हो चुका है अब हम इसमें एड करेंगे कुछ वेजटेबल सब्सक्राइगे हमारे जिश माने बनाने के लिए चाहिए मिटी है अब हमिन सारी चीचिजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे पकोड़े बनाने के लिए वेटर हमारे रेडी है, अब हम पकोड़े फ्राइए कर लेंगे, इसके लिए मैंने ओईल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिये था, ओईल हमारा अच्छी से गर्म हो चुका है, अब हम इसके अंदर एक एक करके पकोड़े डाल देंगे, अब हम इनको गॉल्डन ब्राउन होने तक प्राइ कर लेंगे पकोड़े हमारे अच्छे से गॉल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब हम इनको ओईल से बाहर निकाल लेंगे पकोड़े हमारे बहुत ही सॉप्ट बने हैं आप सामने देख सकते हैं इनको आप चाय के साथ भी सर्ब कर सकते हैं ये गर्म गर्म पकोड़े हम कड़ी के अंदर डाल देंगे कड़ी को और जादा टेस्टी बनाने के लिए अब हम इसमें लगाएंगे तड़का इसके लिए हम एक तड़का पैन में तीन चमश देशी गीर डाल देंगे गी को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे गी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है अब हम इसमें अड़ करेंगे थोड़ा सजीरा और साथ इसमें अड़ करेंगे तीन सूखी मिर्च और लास्ट में हम इसमें अड़ करेंगे थोड़ी सी देगी मिर्च पाउडर ये लिजी तढ़का हमारा रेड़ी है अब हम इसको कड़ी के उपर डाल देंगे और दो मिंट के लिए सको डखकर रकेंगे ताकि इसमें तढ़के का फ्टेवर अच्छी से मिक्स हो जाए अब हम इसका टकन खोल देंगे यह लीजिए पंजाबी स्टाइल में तड़के वाले पकोडा कड़ी हमारी बन करें लिए यह बहुत इलाजवाब बनी है आप सामने देख सकते हैं मेरी रेस्पी आप घर पर जो ट्राइक करें अगर मेरी रेस्पी आपको छे लगे प्लीज मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब जो करें